दोस्तों, अगर आपका facebook Page या profile का Content Monetization Policy और partner monetization policy का इशू है, या आपका Page या profile demonetise हो चुका है, monetization restricted है, आपका facebook Page या profile से कमाई नहीं हो रहा है और आपका facebook Page या profile पर monetization एनेबल नहीं हो रहा है, जो भी प्रॉब्लम है सब प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक ही है, facebook ने वो सॉल्यूशन दे चुका है। हेलो दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ और आप लोग देख रहे हो Tech Wala। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसको अच्छे से समझने के लिए मैं इसकी रिकॉर्डिंग को ऑन कर चुका हूं और प्रूफ के साथ आप लोग देख पाओगे कि facebook ने क्या बता रहे हैं और इसको कैसे सॉल्व करना है। ये दोनों प्रॉब्लम जो शो हो रहा है आपके Page या profile पर, यानी कि partner monetization policy या Content Monetization policy, उसके वजह से आपका कमाई बंद हो चुका है या आपका Page मोनेटाइज नहीं हो रहा है, लटका हुआ है, वहाँ पर लर्न मोड शो हो रहा है, तो यहाँ पर वो प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं। Facebook पर कंटेंट बनाओगे तो यहाँ पर दो पॉलिसी है, यहाँ पर दो पॉलिसी को फॉलो करके आपको काम करना पड़ेगा। वो है partner monetization policy and content monetization policy. यहाँ पर इस आर्टिकल में facebook बता रहा है, इस पोर्शन को गौर से देखिए। यहाँ पर facebook बता रहा है कि facebook का जो मोनेटाइजेशन टूल है उसको आप एक्सेस नहीं कर पा रहे हो, वो एक्सेस आपके पास है नहीं। इसका मीनिंग दो हो सकते हैं, पहले आपके पास था, आपका Page मोनेटाइज था, profile मोनेटाइज था, उसके बाद वो लॉस्ट हो चुका है, डिसेबल हो चुका है। और दूसरा लाइन देखिए, but you believe that you should be eligible, you may able to submit an appeal under both partner and content monetization policy categories. दूसरी बात में ये कह रहे हैं कि आप मानते हो कि आप उसके लिए एलिजिबल हो तो facebook पर आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो, अपील कर सकते हो दोनों के लिए, Partner या Content Monetization policy. लेकिन यहाँ पर अप्लाई करने से पहले आपको ये समझना होगा कि facebook पर partner monetization policy एक्चुअली है क्या, Content Monetization policy एक्चुअली है क्या। वीडियो देखने में आपको बोर लगेगा, मैं श्योर हूँ, क्योंकि यहाँ पर लोग शॉर्ट्स और रील्स देख के दिमाग इतना जल्दबाजी हो चुके कि लॉन्ग कंटेंट में ध्यान ही नहीं दे पा रहे हो, क्योंकि आपका कंसंट्रेशन लेवल बहुत ही डाउन हो चुका है। तो जिनको इसके बारे में जानकारी चाहिए और facebook से कमाई करना है वो लोग ध्यान से देखिए। Partner monetization policy एक्चुअली है क्या, ये page, profile, professional mode, events, groups on Facebook. Facebook पर जो भी जगह है जहां से facebook पर आप कमाई कर सकते हो या कमाई करने का तरीका है, जैसे Page है, profile है, ग्रुप्स है, प्रोफेशनल मोड यानी कि profile को Page में कन्वर्ट करना और ग्रुप्स, हर जगह पर Facebook partner monetization policy apply होता है। और Content Monetization policy क्या है, वो एक्चुअली क्या है, पर्टिकुलर कंटेंट के लिए होता है। Your content itself must follow these guidelines in order to be eligible for certain monetization products. सिर्फ certain monetization products के लिए, कुछ monetization products के लिए, जैसे कोई particular content, video, reels, photo, ये monetization tools, वहाँ पर सिर्फ उस जगह के लिए Content Monetization policy apply होता है। तो facebook पर कंटेंट बनाना है तो Content Monetization policy को फॉलो करके ही कंटेंट बनाना पड़ेगा। जैसे कंटेंट क्या होगा, कंटेंट का साइज क्या होगा, कंटेंट पर क्या अपलोड कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते हो, किस तरह का कंटेंट अपलोड करना चाहिए, उसका टाइटल कैसा होना चाहिए और वहाँ पर क्या क्या रिस्ट्रिक्शन है, सब कुछ फॉलो करके चलना होगा और वही है Content Monetisation Policy. और बहुत सारे facebook Page पर इसी प्रॉब्लम की वजह से पेज मोनेटाइज नहीं हो रहा है। बहुत सारे facebook Page पर भी ये प्रॉब्लम है, partner monetization policy की वजह से भी रिजेक्ट हो रहा है, सेटअप का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो ये वगैरह वगैरह प्रॉब्लम हो रहा है और अप्रूव भी नहीं हो रहा है। तो facebook बता रहा है इसको आप अप्लाई कैसे कर सकते हो। इसके लिए अलग अलग ऑप्शन है, जैसे Page, profile, ग्रुप्स के लिए कि आप डेस्कटॉप से अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद इंडिविजुअल यानी कि किसी पर्टिकुलर वीडियो के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो, उसके, उसके लिए अलग से एक फॉर्म है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पहले समझ लीजिए कि कैसे क्या करना है। उसके बाद इस जगह को ध्यान से देखिए, how to appeal a partner and content monetization issue on mobile. अगर आपके पास मोबाइल है, ज़्यादातर क्रिएटर के पास सिर्फ मोबाइल ही है, तो मोबाइल पर कैसे करना है उसके लिए यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है। On mobile you will receive a notification in facebook. जो भी प्रॉब्लम होगा वहाँ पर नोटिफिकेशन शो होगा और वहाँ से डायरेक्टली आप अपील कर सकते हो। लेकिन मेरे हिसाब से आपको यहाँ से अप्लाई करना चाहिए, ये सबसे आसान तरीका है। जिस फॉर्म में घुसोगे तो यहाँ पर देखो, टैप करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन शो होगा, कौन सा प्रॉब्लम है, Content Monetisation Policy या partner monetization policy. उसके बाद उसके लिए अलग-अलग टिक है, तो जहाँ पर प्रॉब्लम हो रहा है वहाँ पर आप टिक कीजिए। तो बेसिकली ये वीडियो Content Monetisation Policy के लिए ही है, क्योंकि Content Monetisation Policy के लिए उस प्रॉब्लम की वजह से पेज मोनेटाइज नहीं हो रहा है। तो Content Monetisation Policy पर टैप कीजिए, उसको सिलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर क्या मांगा जा रहा है, please include a link to the affected page और profile. आपका पेज या profile जहाँ पर भी प्रॉब्लम हो रहा है उसका लिंक यहाँ पर पेस्ट कीजिए, या वीडियो यूआरएल जिस वीडियो पर ये प्रॉब्लम हुआ है, please include a link to the affected piece of content, यानी कि पहले पेज का लिंक दीजिए, उसके बाद जो कंटेंट पर प्रॉब्लम हुआ है उस कंटेंट का लिंक यहाँ पर दीजिए। आपको लग रहा है किस कंटेंट की वजह से प्रॉब्लम हुआ है, उस कंटेंट का लिंक को यहाँ पर पेस्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पर सेंड का ऑप्शन है, सेंड कर दीजिए और बाद में जो जो वन बाय वन प्रोसेसेस को फॉलो करके अप्लाई कर दीजिए। ये प्रॉब्लम आपका facebook खुद सॉल्व करके आपको दे देगा। अगर आप एलिजिबल हो तो आपका प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा, अगर नहीं है तो वो वापस आपको रिटर्न भेज देगा। दोस्तों ये प्रॉब्लम पर्टिकुलर कंटेंट के लिए है, लेकिन आपका जो पेज मोनेटाइज नहीं हो रहा है तो उसके लिए आप क्या करोगे? उसके लिए आपको दोस्तों उस सिचुएशन के लिए पहले आपको facebook ऐप्स को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद जिस जगह पर प्रॉब्लम शो हो रहा है, यानी कि मोनेटाइजेशन स्टेटस में प्रॉब्लम शो हो रहा है, तो उस जगह स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पहले स्क्रीनशॉट लेने के बाद जो आपका सेटिंग का ये ऑप्शन है, सभी को पता है कहाँ पर ये मिलता है, तो यहाँ पर आइए। यहाँ पर आने के बाद हेल्प एंड सपोर्ट में आइए। यहाँ पर आने के बाद रिपोर्ट ए प्रॉब्लम में टैप कीजिए। यहाँ पर टैप करने के बाद जो एक ऑप्शन मिलेगा continue to report a problem, यहाँ पर टैप कीजिए। यहाँ पर टैप करने के बाद आपका जो रिपोर्ट है वो आपको यहाँ पर लिखना होगा facebook के लिए। facebook पर आप उसको सेंड करोगे तो क्रिएटिंग रिपोर्ट में थोड़ा बहुत टाइम लगेगा। उसके बाद इंक्लूड कीजिएगा, यानी कि उस जगह का स्क्रीनशॉट यहाँ पर आप अटैच करोगे। इंक्लूड करने के बाद जो प्रॉब्लम आपका हो रहा है, कहाँ पर हो रहा है, पेज या profile पर, पेज के लिए आप यहाँ पर टैप कीजिए अगर पेज पर हो रहा है, ठीक है। अगर profile पर हो रहा है तो profile से भी कर सकते हो। उसके बाद ये जो डिस्क्रिप्शंस का बॉक्स शो हो रहा है, यहाँ पर डिस्क्राइब करने के लिए कह रहा है, यहाँ पर आपको कुछ लिखना पड़ेगा। और वो लिखने के बाद यहाँ पर जो एक अटैच वाला ऑप्शन है अपलोड फ्रॉम your phone, जो स्क्रीनशॉट अभी अपने अपने फ़ोन में लिया उसको यहाँ पर टैप करके गैलरी से अपना फ़ोटो को यहाँ पर जिसको स्क्रीनशॉट लिया था यहाँ पर आप पेस्ट कर दीजिए, वो पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्या लिखना है वो लिखने के लिए आपको जाना पड़ेगा टेलीग्राम पर। हमारा जो टेलीग्राम है वहाँ पर आप जाइए और इसका डिटेल्स जो मैसेज है मैं वहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा। मेरा टेलीग्राम है at the rate I am tech wala, ये टेलीग्राम पर जाके आप सर्च कर सकते हो Tech Wala। यही जो profile पिक्चर लगा हुआ है वही profile पिक्चर आपको वहाँ पर मिल जाएगा। ये जो मैसेज वहाँ से आपको मिल जाएगा, वहाँ से कॉपी कीजिए और अपना पेज profile का नाम प्रोवाइड कीजिए, लिंक दीजिए और सब कुछ वहाँ पर देकर सेंड कर दीजिए। और अगर आपको profile का लिंक मिल नहीं रहा है तो अपना facebook पेज और profile को ओपन करने के बाद profile पिक्चर पर टैप कीजिए। उसके बाद जो पेज और profile के नीचे जो यहाँ पर थ्री डॉट्स है यहाँ पर टैप कीजिए। यहाँ पर टैप करने के बाद आपका पेज profile का लिंक यहाँ पर मिल जाएगा। देखिए शेयर profile है, यहाँ पर एक ऑप्शन है शेयर profile या your profile link. तो यहाँ पर जैसे ही आप टैप कीजिएगा आपका लिंक यहाँ से कॉपी हो जाएगा और वहाँ पर पेज लिंक या profile लिंक उस जगह पर इसको पेस्ट कर दीजिएगा। दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम पेज पर हो रहा है तो पेज से आप इसको रिपोर्ट कीजिए, उसके साथ profile से भी आप रिपोर्ट कीजिए कि आपका ओन profile से प्रॉब्लम हो रहा है। ज़्यादातर ये जो सॉल्यूशन ये profile से मिलता है। आप profile से जैसे मैंने दिखाया अपना खुद का profile, यानी कि जिस profile पर आपका facebook पेज अटैच्ड है, एडमिन profile है, वो एडमिन profile से भी रिपोर्ट कीजिए और पेज से भी रिपोर्ट कीजिए, तो आपका ये प्रॉब्लम बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा।